हेलो नमस्ते, मैं हूँ Ashi और एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल Ashi Tips में। तो आज का जो वीडियो होने वाला है वो होने वाला है किस तरह हम हमारे ब्रेस्ट के साइज़ को आ, जिनका ज़्यादा है वो कम कर सकते हैं, जिनका कम है वो ज़्यादा कर सकते हैं, जिनके जो ब्रेस्ट है वो बहुत ज़्यादा लूज़ हो गए हैं, जिन लूज़ हो गए हैं, अच्छे नहीं लगते हैं, तो वो किस तरह से अपने ब्रेस्ट को lift अप कर सकते हैं, एक शेप में ला सकते हैं, उसी की एक्सरसाइज आज हम मिला जुला के जितनी भी प्रॉब्लम्स ब्रेस्ट से रिलेटेड आपकी लंबे टाइम से चली आ रही है वो हम सभी का सॉल्यूशन मैं आपको करूंगी। कुछ एक्सरसाइज, इजी एक्सरसाइजेज बताऊंगी जो आप कभी भी कहीं पे भी कर सकते हैं। टीवी देख रहे हैं, बैठे हैं या फिर कहीं किसी से बात कर रहे हैं तो आप कर सकते हैं और आप अपने ब्रेस्ट के साइज़ को एक अच्छे शेप में आप ला सकते हैं। चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। वीडियो शुरू करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जाके सबसे पहले एक बार चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, पास में बेल आइकन दिख रहा होगा उसे ज़रूर दबा दीजिएगा ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। चलिए शुरू करते हैं और देखते हैं एक्सरसाइजेस कौन सी है। बहुत ईजी एक्सरसाइजेस होने वाली है। कुछ इस तरह से आप सीधे कमर करके बैठ जाएंगे। अब बैठ जाने के बाद आप क्या करेंगे, अपने शोल्डर्स को पीछे की तरफ इस तरह से लेंगे, कुछ इस तरह से। आगे है आप, अभी आपके शोल्डर जो है आप लूज छोड़ के आगे की तरफ लाएंगे। अब इसे खींच के पीछे की तरफ लेके जाएंगे कुछ इस तरह से। दोनों हाथों को आप इस तरह से फिंगर्स को इंटरलॉक कर लीजिए। फिर से आगे की तरफ आएंगे एंड then chest को आगे की तरफ पुश करेंगे, होल्ड करेंगे थोड़ी देर। Breathe in and out, breathe in and out. जितना हो प्रेशर के साथ जो आपका ब्रेस्ट है उसे बाहर की तरफ हमें खींच के बाहर की तरफ रखना है। ब्रीथ इन एंड आउट और शोल्डर पीछे की तरफ। Breathe in and out, breathe in and out. Relax. Shoulders को रिलैक्स छोड़ देंगे। अब फिर से यही चीज़ करेंगे, आगे की तरफ खींचेंगे और ब्रीथ इन करते हुए पीछे की तरफ जाएंगे एंड आउट। माइंड को रिलैक्स करेंगे इस तरह से। मैंने आपको सिर्फ थोड़े टाइम के लिए करके दिखाया, लेकिन आप इसको टीवी देखते टाइम या जब भी आपके पास फ्री टाइम है तब आप इसे कर सकते हैं। बहुत इजी एक्सरसाइज है आपके ब्रेस्ट के, जो जिनके ब्रेस्ट जो बहुत ज़्यादा लूज़ हो गए हैं एक्सरसाइज करने की वजह से भी। अगर हम जो हम नया नया स्टार्ट किया होता है या हमारी टीनेजर जो गर्ल्स होती हैं उनको नहीं पता होता है तो वो क्या करती है, बिना बिना स्पोर्ट्स ब्रा पहने एक्सरसाइज कर लेती हैं, जिनसे बहुत कम उम्र में ही उनके जो ब्रेस्ट है वो लूज़ हो जाते हैं। तो वो डेली इसकी प्रैक्टिस करेंगी अगर, तो उनके जो ब्रेस्ट है वो फिर से lift अप होने लगेंगे, मतलब उनका प्रॉपर शेप में आने लगेंगे। तो अगली एक्सरसाइज देखते हैं वो किस तरह से होगी। तो उसके लिए आप क्या करेंगे, अपने दोनों हाथों को इस तरह से एक दूसरे से पकड़ लेंगे, आगे की तरफ चेस्ट को पुल करेंगे, ब्रीद इन करेंगे एंड आउट में फिर से पीछे की तरफ आ जाएंगे। In and out, breathe in, गर्दन आपको पीछे की तरफ, फेस पीछे की तरफ करना है, चेस्ट आगे की तरफ, and breathe out, breathe in and breathe out, breathe in and breathe out, breathe in and breathe out. धीरे धीरे हाथों को रिलैक्स छोड़ दीजिए और रिलैक्स कीजिए। अगली एक्सरसाइज देखते हैं वो किस तरह से होगी। तो उसके लिए हमें आर्म्स रोटेशन करनी होगी। ये हमारे जो साइड में फैट इकट्ठा हो जाता है उसको ठीक करने में मदद करता है। कुछ इस तरह से एल्बोज को पास में टच करेंगे जैसे ही हम रोटेशन पूरा करेंगे। पूरा रो एक सर्किल बनाइएगा। कुछ लोग ऐसे ऐसे करते हैं और बोलते हैं हमने एक्सरसाइज कर ली, ये कोई तरीका नहीं है एक्सरसाइज करने का। तो आर्म्स जो रोटेशन होती है उसमें हमारे बीच में एल्बो आपस में टकराते हैं, तभी वो फ़ायदा करती है। पूरा अच्छे से रोटेट करना है, पीछे की तरफ भी हमारे एल्बोज जानी चाहिए इस तरह से। इस तरह से हम ब्रेस्ट के लिए कर रहे हैं तो इसमें हम कुछ चेंज करते हैं, मतलब आप जब आगे की तरफ लाएंगे तो अपने ब्रेस्ट को पीछे की तरफ लाएंगे। जब हमारे जो पीछे हमारी एल्बोज जाएंगी तब हमारे ब्रेस्ट को हम आगे की तरफ पुल करेंगे, आगे की तरफ खींचेंगे इस तरह से। रोटेट, एक सर्किल बनाएंगे, सर्किल पीछे की तरफ बनते हुए हमारे चेस्ट को हम आगे की तरफ लाएंगे।
इस तरह से मैंने आपको ये थोड़े टाइम के लिए करके दिखाया, लेकिन आपको ये धीरे धीरे टाइम बढ़ाना है। एक मिनट, एक मिनट से दो मिनट एंड लास्ट तीन मिनट तक आपको इसको डेली करना है। आपके जो हाथों का फैट है वो कम होगा, आपके जो साइड में फैट जमा हो जाता है उसको कम करता है। अगली एक्सरसाइज देखते हैं वो किस तरह से होगी, साइड से करके दिखाती हूँ। उसके लिए कमर सीधी करके आप बैठिएगा, कभी भी लूज़ करके नहीं बैठेंगे। अब हम जब हम सीधी कमर करके नहीं बैठते हैं तब भी इसका फ़र्क जो है हमारी ब्रेस्ट पर पड़ता है और जो हमारे ब्रेस्ट है वो लूज़ हो जाते हैं, नीचे की तरफ गिरने लगते हैं। तो सीधे कमर करके बैठिएगा। हर एक्सरसाइज जो भी है आपको सीधी कमर करके तो आपको बैठना ही पड़ेगा। अब आप क्या करेंगे, अपने हाथों की जो फिंगर्स है उसे पीछे की तरफ इंटरलॉक करेंगे इस तरह से, और अपने हाथों को जितना आप पीछे की तरफ सीधा रख सकें आप ऊपर की तरफ उठाने की कोशिश करेंगे। कुछ लोगों से तो इतना ही होगा स्टार्टिंग में, लेकिन कोशिश करिएगा थोड़े टाइम के बाद आपसे धीरे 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 थोड़ा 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 करके कभी आपका इतना होगा, फिर कोशिश कीजिएगा इतना, फिर इतना, then इतना। बहुत अच्छी एक्सरसाइज है। रिलैक्स छोड़ेंगे। अब आगे की तरफ फिंगर्स को इंटरलॉक करते हुए आगे की तरफ होल्ड करेंगे, वेट करेंगे थोड़ी देर, फाइव सेकेंड्स का वेट एंड then relax. पीछे की तरफ फिर से इंटरलॉक करते हुए अंगुलियों को जितना ऊपर उठा सकते हैं उतना ऊपर उठाएंगे। चेस्ट को बाहर की तरफ, कमर सीधी, ब्रीदिंग आप कर सकते हैं, माइंड रिलैक्स होगा इससे। एंड then हाथों को छोड़ दीजिए। दूसरी आप आगे की तरफ से इंटरलॉक करते हुए फाइव सेकेंड्स का होल्ड एंड then relax. बहुत इजी एक्सरसाइज है। चलिए अगली एक्सरसाइज बता देती हूँ। एक्चुअली पुशअप्स करना हर किसी को नहीं आता है, तो हम करेंगे हाफ पुशअप्स। हाफ पुशअप्स जो है थोड़ा इजी पड़ता है और हमारी जो ब्रेस्ट है उसको भी अच्छा करता है, हमारे जो आर्म्स में जो फैट जमा हो जाता है उसको भी कम करता है। इस तरह से होगा। उसके लिए अपनी नीज पर आप इस तरह से आ जाएंगे, इस तरह से अपने नीज पर आप आ जाएंगे। आगे की तरफ फुल प्रेशर के साथ अपने पाम्स को फर्श से लगा लेंगे। आपके जो पाम्स है वो इस तरह से बंद नहीं होनी चाहिए, फिंगर्स जो है एक दूसरे से दूर होनी चाहिए इस तरह से। अब अपने दोनों पैरों को आप इस तरह से एक दूसरे में मिला लेंगे और घुटना जो है वो फर्श से लगे हुए, लेकिन जो आपके पंजे हैं वो आपस में एक दूसरे को जो है ये लॉक किए हुए। अब फुल प्रेशर के साथ नीचे की तरफ अपने फेस को, नोज को लगाने की कोशिश करेंगे, then ऊपर आएंगे। One two Three, four, five, six, seven, eight, nine and ten, and then relax. है ना अच्छी एक्सरसाइज। डेली अगर प्रैक्टिस करेंगे तो आपका जो ब्रेस्ट का साइज़ है कैसा भी है, कम है तो ज़्यादा हो जाएगा, ज़्यादा है तो कम हो जाएगा। अगर लूज़ हो गए हैं तो आपके lift अप होने लगेंगे, फिर से शेप में आने लगेंगे। तो वीडियो अगर पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है अभी तक भी तो प्लीज़ एक बार चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। पास में बेल आइकन दिख रहा होगा उसे ज़रूर दबा दीजिएगा ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके।